है गाइस वेलकम बैक तो मैं चानल इस सुडियम मैं आप लोगों के साथ डिसकस करूंगा आउट टू रिमूव प्लेगरिजम फ्रम एनी कंटेंट कंटेंट में भी एनीटिंग लाइक युवर आर्टिकल और रिसर्च पेपर वेल गाइस सबसे पहले हम देखेंगे प्लेग करके एड करोगे एक बार आपने प्लेगरिजम चक किया तो 50% आपका प्लेगरिजम दिखाएगा प्लेगरिजम मीन्स आपने कंटेंट कुछ से लिखा नहीं है आपने तोड़े कंटेंट है ना दूसरे वेबसाइट से कौपी करके एड किया है वेल अगर आप इसे ही सी कं में publish करोगे then copyright का strike आएगा तो इस चीज को अवाइड करने के लिए आप लोगों को सभी content है ना वो plagiarism free करना पड़ेगा well मैं आप लोगों के साथ total two methods share करूँगा जिससे आप लोग किसी भी content को plagiarism free कर सकते हो well इदर आप लोग देख सकते हो इस content को मैंने मेरी website से copy किया है CS electrical and electronics और अब मैं इसको कॉपी करके देखेंगे हम plagiarism इसका कितना है अगर plagiarism है तो इसको मैं tick करूँगा plagiarism free बनाऊंगा इस content को वो भी two methods के साथ आप लोग कोई भी एक method select कर सकते हो और उससे पहले गाइस आप लोग इस tool को install किजे इस tool grammarly for chrome extension को आप लोग आपके browser में add कीजिए इसको add करने के लिए आप लोग simply chrome extensions आप लोग google पर search कर सकते हो chrome extensions then ओके इस पर जाकर आप लोग grammarly type करके उसको add कर सकते हो फिर आप लोग देखें इधर आप लोग grammarly search कीजिए then you can add easily it is mandatory आप लोग इस को पहले add कीजिए अब हम देखेंगे plagiarism सबसे पहले मैं इस content को copy करूंगा और plagiarism चक करने के लिए आप लोगों को बहुत सारे websites मिलेंगे online में plagiarism चक कर आप लोग यह से type कीजिए मैं आप लोग को suggest करूंगा कि small SEO tools आप लोग यूज कीजिए क्योंकि फॉस्ट है and accurate result दिखाता है देन आप लोग स्क्रॉल डाउन करें इधर आप लोग content को paste कीजिए आप लोग देख सकते हो टोटल वर्ट्स कितने 292 वर्ट्स सॉरी और नीचे स्क्रॉल डाउन करके आप लोग इस बॉक्स को चक किजिए आप लोग देन क्लिक आउन चक प्लेगरिजम इस तरीके से प्लेगरिजम को चक किया जाता है यह से बहुत सरे वेबसेट्स आप लोग को ऑनलाइन पर मिलेगा अब लोग देख सकते हैं यूनिक मेंस आपने सभी कंटेंट को सभी कंटेंट को आपने कुद लिखा है किसी तर्ड पार्टी और दूसरे वेबसेट से कॉपी नहीं किया है और प्लेगरिजम मिन्स आपने इदर आप लोग देख सकते हो 21 परसेंट मैंने कॉपी किया है अगर आपने कंटेंट को किसी और वेबसेट से कॉपी नहीं किया है दैन अप लोग देख सकते हों 100% दिखाएगा अगर आपने एक कंटेंट दूसरे वेबसाइट से कॉपी किया है टोटल ही कॉपी किया देन प्लेगरिसम आपका जाएगा या फिर 100% भी दिखाएगा कि अधर आप लोग देख सकते हो मेरा प्लेगरिसम मैंने 71% ऑगे 78% 85% 92 अन्रेट परसेंट मैंने कॉपी किया है क्यूंकि मैंने मेरा ही वेबसाइट से कॉपी करके पिर से मैं स्कैन कर रहा हूं इदर आप लोग देख सकते हो वेट इस आप लोग देखिए और मैंने इस यस वेबसाइट से कापि किया रहा है अब मैं इस कंटेंड को विश्री बरहूंग रहा है टू वह से एक वे आप लोग का डूरी तूल यूज कर सकते हो इसके बारे मैं आगे बताऊंगा ओके सबसे पहले हम एक मेतेड देखेंगे देट इस आर्टिकल री राइट आप लोग गूगल पर सर्च किजिए आर्टिकल री राइट इसे बहुत सरे टूल्स आप लोग को मिलेगा गूगल पर आप लोग पिर से स्मॉल एसे टूल्स यूज कर सकते हो मैं इसके उपर क्लिक करूंगा देन स्क्रॉल डॉन कीजिए इधर आप लोग को कंटेंट पेश करना पड़ेगा मैं इस कंटेंट को कॉपी करू इधर आप लोग देख सकते हो प्लेगरिसम अंड्रेड पसेंट दिखा रहा है ओके अब मैं इसको रेडियोस करूंगा कि बाइडियूस करूंगा अब रिर्इटिंग आर्टिकल आर्टिकल रिर्इट में क्या होता है वर्ट्स को चेंज करेंगा सपोज इधर आप लोग चेंज करेंगा अब मैं आर्टिकल रिर्इट के उपर क्लिक करूंगा और फिर से हम देखेंगे प्लेगरिजम चक करके कितना है प्लेगरिजम वेल गाईस ज़र आप लोग देख सकते हो वर्ट्स चेंज हो चुके है अब आपको क्या करना पड़ेगा स्क्रोल डाउन करके इस कंटेंड को कॉपी करना पड़ेगा अब फिर आप लोग प्लेगरिजम चक कर सकते हो मैं प्लेगरिजम के उपर क्लिक करूंगा ऑके कि अब हम देखेंगे कितना पर्सेंट आएगा और वेड़ गाइस इद विल टेक फ्यू सेकेंद्स तू रिड़ाइट और तू चख वेल गाइस इधर आप लोग देख सकते हो ओके इस बार प्लेगरिजम शायद नहीं आएगा या फिर 5 तू 10 परसेंट आ सकता है सिंपली गाइस आप लोग आर्टिकल री राइट टूल यूज़ करके वर्ट्स को चेंज करके प्लेगरिजम को टोटली रिमूव कर सकते हो आपके सबी परग्रफ अगर आपका दो या तीन परग्रफ में लेकरिजम में दैन आप लोग उन तीन परग्रफ को कोपी करके वह इंप आप लोग इस content को कॉपी करके आपके आर्टिकल में या फिर आपके रिसर्च पेपर में पेश कर सकते हों इधर आप लोग देखें आप कितना बता रहा है प्लेगरिजम 14 में पहले कितना था hundred परसं था अब आप लोग देख सकते यूनिक कितना 86% इस तरीके से आप लोग plagiarism को totally remove कर सकते हो आपके content में एंड यह था फर्स्ट मेटेड ओके आप लोग फिर से इस content को copy करके फिर से rewrite कर सकते हो गाइस इससे आपका plagiarism totally remove हो जाएगा content से then second method है एक बार आपने grammarly extension add कर लिया then आप लोग simply words के ओपर double click किजिए suppose मैं इस operates के ओपर double click करूंगा ओके देन आप लोग को इसके related अलग-अलग words आप लोग जैसे कि an electric vehicle operates on an electric motor operates के बद्ले में मैं runs इसको मैं replace करूंगा इस तरीके से आप लोग content को plagiarism free बना सकते हो देन उसके बाद मैं instead इसके ओपर मैं double click करूंगा instead के बदले में मैं add करूंगा रेदर देन रेदर देन एंजिन ओके grammarly tool है ना grammar को भी चक करेगा अगर grammatical mistakes है इसको आप लोग fix कर सकते हो with the help of this tool then generates इसके ओपर मैं double click करूंगा इदर आप लोग देख सकते हो produces makes creates एसे आप लोग words को replace कर सकते हो manually या फिर आप लोग article rewrite के ओपर इस website के ओपर visit करके content इदर पेश करके article rewrite कर सकते हो दो आपके पास content बहुत सारा है और आपके पास time बहुत कम है then you can go for this tool article rewrite well guys यह दो method से आप लोग किसी भी content में plagiarism को free कर सकते हो guys यह वीडियो को केसा लगा comment कीजिए और एसे interesting videos देखने के लिए आप लोग मेरे चैनल को subscribe कि thank you for watching this video